तो पिछले पार्ट में हमने देखा था की जिंग अपनी कल्फिविशन प्रेक्टिस कर रहा था। तब ही थधर्डーー एंडर वहाँ पर आते हैं और यूनी के साथ रहना चाहोगी तो अब पहले तो जिंग मना करता है लेकिन मास्टर उसे कहते हैं कि तो मैं उसे मार दूँगा इसे फिर यह सुनकर जिंग हा कर देता है उसके बाल मास्टर जिंग को एक स्क्रॉल देते हैं जिसमें की सिगर्ट कल्टिवेशन की टेक्निक्स ल कहते हैं मगर तब पीछे से यूनी आ जाती है और जिंग से माफिमांगने लगती है और उससे कहती है कि मुझे मारी विजह से अब तुम्हें और पर Yue a जिंग सकते हैं ऎसके उसे मना कर देता है और कहता है कि मैंने सिर्फ तुम्हारी जान मचाने के लिए उन्हें हा किया था, अब ये सुनगा, यूनियूस के सामने गुटने टेक देती है, और कहती है कि तुम्हारा बहुत-बहुत शुक्रिया, अगर तुम्हें किसी भी चीज़ के बारे में पूछना हो या कोई काम हो तो मैं तुम्हारे मदद करूँगी तो जी उसे खाता है और कहता है कि तुम्हें मेरे सामने घुटने रिखने के जुरूत नहीं है तुम मुझे आख से आख मिला कर बात कर सकती हो अब उससे पूछता है कि क्या तुम मुझे इमोर्टल वर्ल्ड और मास्टर की पावर के बारे में कुछ बता सकती हो तो फिर उन्हें उसे सब शुरू से बताती है कि इमोर्टल वर्ल्ड के अंदर 72 माउंटेंस हैं जिन पर की एड़ॉफ बने हुए हैं और टोटल 866 मास्टर से और उन सभी एड़ॉफ में जो आलिंग एड़ॉफ यानि की हमारा एड़ॉफ सबसे नीचे आता है हमारे पहले के मास्टर वैंग इमोर्टल केंग बनने के सिर्फ एक कदम पीछे थे मगर ब्लैक वार्टर अंडर वैल्ड में एक सिक्रेट ट्रेजर ढूंटे हुए उनकी जान चली गई और फिर होना क्या था जैसे ही पेर गिरा सारे बंदर इधर उधर होने लगे इसका मतलब कि जैसे ही मास्टर वैंग गए नए मास्टर आने लगे मगर कोई भी मास्टर वैंग यतना थाकतवर नहीं था मुश्किल से कुछ मास्टर हैं जो कि हैवन रिलम तक पहुँच पाए पर फिर भी अभी तक कोई मास्टर वैंज की बराबरी नहीं कर पाया अब जिंग उससे पूछता है कि सारे अल्डर्स और मास्टर तुमारे साथ रोज कैसा बरताफ करते हैं तो यूनी उदास होगे बताती है कि हम रोज उनके लिए काम करते हैं लेकिन फिर भी हमें बुरा भला कहा जाता है और कई बार तो मारा भी जाता है मेरी कई बहनों को इतना मारा उन्होंने वो मर गई हमें दिन रात काम करना पड़ता है अगर हम काम ना करें और स्टूर्ड हमें देख ले तो वो हमें बहुत मारता है अब जैसे ही जींग ये सब सुनता है उसे बहुत जाता गुस्सा आ जाता है और वो कहता है कि इमोर्टल वोकर ये लोग ऐसा कैसे कर सकते हैं मैं इन्हें किसी भी कीमत पर माफ नहीं करूंगा अब यूनी जिंग से कहते हैं कि तुम ऐसे कुछ भी नहीं करोगे यहां कि मास्टर एल्डर बहुत तागतवर है और तुम उनकी बराबरी नहीं कर सकते इसलिए जब उनकी नज़र तुम पर ना हो तुम यहां से भाग जान है इसलिए जिंग यूनी से कहता है कि अब मुझे practice करनी है तो यूनी से कहते हैं कि तुम्हें अभी rest करना चाहिए लेकिन कहता है कि नहीं मैं अभी rest नहीं कर सकता फिर जिंग कल्टिविशन करने लग जाता है और यूनी वही पर खड़ी उसे देखती रहती है जिंग सोसा है कि इमोर्टल वर्ल्ड की पावर इमोर्टल वर्ल्ड से बहुत कम है इसलिए अगर मैं यहाँ पर जादा कल्टिविशन करूँगा तो मेरी पावर बहुत जादा बढ़ जाएगी अब हम देखते हैं कि थोड़ी देर में जिंग का कल्टिविशन स्ट्रॉंग होते जा रहा था लेकिन फिर वो औरा इतना स्ट्रॉंग हो जाता है कि आसमान में काले मदल छाने लगते हैं और बेजली गरने लगती है यह सब मास्टर और दोनों एल्टर्स देख रहे थे और बहुत ज़दा शौक थे कि यह क्या हो रहा है अब वो जींग से थोड़े दूर थे इसलिए उन्हें नहीं पता था कि यह सब जींग की कलिशन का कमाल है इसलिए वो सोचते हैं कि ना जाने यह क्या हो रहा है अब मास्टर और अवाज लगाते हैं कि क्या कोई है फिर थर्ड एल्टर मास्टर से कहते हैं कि हमें यहीं पर रुखना चाहिए और देखना चाहिए कि आगे क्या होता है अब हम वापस से यूनी और जींग के पास आ जाते हैं जहापर यूनी अभी भी जींग को कल्टिविशन करते हुए देख रही थी लेकिन तभी यूनी अपने पास से एक चाकू निकाल लेती है और धीरे धीरे जींग के दरफ बढ़ती है लेकिन वो बहुत उदास थी पर जींग के पास पहुंचकर उस पर टैक करने लगती है मगर वो रुख जाती है शायद वो ऐसा नहीं करना चाती थी अब वो फिर से जींग के पास चाकू ले जाती है पर एक बार फिर वो उसे नहीं मार पाती और उसके हाथ से वो चाकू नीचे किर जाता है और वो अभी गुटने के बल होकर रोने लगती है उसके रोने के अवाज से जींग के आगे खुल जाती है अब आपको क्या लगता है कि जीन को चाओ को मारने के लिए योनी को किसने कहा होगा क्या वो मास्टर होंगी या फिर योनी ही कुछ छिपा रही है अब ये तो हमें अगले पार्ट में ही पता चलेगा वैसे अगर आपने इस वीडियो को यहां तक देखा हैं तो आपका बहुत बहुत थैंक यू फिर मिलेंगी नए वीडियो के साथ तब तक के लिए बाइ बाइ गाइस